जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। श्री कृष्ण जन्माष्टमी से पहले या जन्माष्टमी वाले दिन आप घर में यह चीज ला करके जरूर रखें। कृष्ण जन्माष्टमी का दिन होता है, बहुत ही बड़ा दिन होता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा यानी भगवान कृष्ण की पूजा करने से हमारे सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। जो व्यक्ति जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करते हैं उन्हें पुत्र और धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। भगवान पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं और माता लक्ष्मी धन प्राप्ति का आशीर्वाद देती हैं। कृष्ण जन्माष्टमी का जो दिन होता है यह बहुत बड़ा दिन होता है। यह स्वयं सिद्ध दिन होता है। इस दिन किए गए प्रत्येक उपाय का विशेष लाभ मिलता है। इस दिन रात के 12 बजे भगवान का जन्मोत्सव मनाया जाता है। जन्माष्टमी के दिन जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं यह चीजें ला करके आप जरूर रखें, फिर देखना कितनी जल्दी आपकी किस्मत बदलती है। भगवान की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे, धन बढ़ेगा, घर में सुख शांति रहेगी, पुत्र संतान के योग बनेंगे और भगवान कृष्ण की सदा ही कृपा बनी रहेगी। जन्माष्टमी की रात 12 बजे भगवान का अभिषेक करें, भगवान को नैवेद्य अर्पण करें, भगवान के सामने दीपक जलाएं और मंत्रों का जाप करें। साथ ही भगवान को यह चीज भी अर्पण करें और घर में ला के भी रखें। भगवान की सबसे प्रिय चीज है बांसुरी। बांसुरी भगवान को इस दिन आपको जरूर भेंट करनी चाहिए। इससे आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे और भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। मोर पंख। कृष्ण जन्माष्टमी पर आपको 5, 7 या 11 मोर पंख घर में ला करके जरूर रखनी चाहिए। मोर पंख का विशेष महत्व होता है और स्वयं भगवान श्री कृष्ण अपने मुकुट में मस्तक पर मोर पंख धारण करते हैं। जिस चीज को स्वयं भगवान श्री कृष्ण धारण करते हैं उस चीज को जरूर ला करके रखना चाहिए। इसका विशेष महत्व माना जाता है। जिस घर में मोर पंख होती है वहां पर संतान, धन, सुख, समृद्धि सब कुछ हो रहता है। तो आपको जरूर ला करके ये चीज रखनी चाहिए। नंबर 2, भगवान श्री कृष्ण की सबसे प्रिय वस्तु और यह चीज घर में ला करके जरूर रखनी चाहिए। यह चीज घर में होती है तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त होता है, वह है बंसरी। एक बंसरी राधा कृष्ण मंदिर में दान करके आए और एक बंसरी आप ला करके घर में रखें।
जिस घर में मोर पंख और बंसरी एक साथ रखी हो, उस घर में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती। वह लोग पुत्रवान और धनवान होते हैं। नंबर तीन, भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति, लड्डू गोपाल जी की मूर्ति, यह घर में जरूर होनी चाहिए। शास्त्रों के हिसाब से कहा जाता है कि जिस घर में लड्डू गोपाल जी की मूर्ति नहीं, वह घर अधूरा रहता है। उस घर में किसी भी देवता का वास नहीं होता। इसलिए आपको घर के अंदर भगवान के बाल स्वरूप यानी लड्डू गोपाल जी की मूर्ति जरूर ला करके रखनी चाहिए। चौथा है गौ माता की फोटो। आप बछड़े वाली गौ माता की मूर्ति ला करके घर में जरूर रखें। स्वयं भगवान श्री कृष्ण गौ माता की पूजा करते थे, उनको चराने जाते थे तो बड़ा प्रेम करते थे भगवान श्री कृष्ण। तो आपको ये चीजें घर में ला करके जरूर रखनी चाहिए। फिर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है और आपके हर कष्ट दूर होंगे। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी बटन को जरूर दबाएं।